Hello my dear students, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel online chemistry with Atal Patidar में मैं आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आज के वीडियो में Unit 3 Electrochemistry का एक Most Important Topic हम करने वाले हैं, nernst equation, और इसके बेस पर आपकी एग्जाम में न्यूमेरिकल्स 110% देखने को मिलेंगे, है ना, 110% देखने को मिलेंगे न्यूमेरिकल इसके बेस पे। तो अगर आपको न्यूमेरिकल अच्छे से सॉल्व करना है इस टॉपिक के, तो आज का जो टॉपिक है nernst equation, ये आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद वाला जो वीडियो है वो nernst equation के न्यूमेरिकल के बेस पर ही रहेगा, तो वो वीडियो भी इम्पोर्टेंट रहेगा आपकी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो कंसंट्रेशन यहाँ पर बनाए रखना है, बिल्कुल ही आसान हो जाएगा, बिल्कुल हलवा हो जाएगा आपके लिए ये टॉपिक। और इसके बाद में जब आप न्यूमेरिकल करेंगे, आप चुटकी बजाते ही वो न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाएंगे, ये आपसे मेरा वादा है। बस आपका काम वीडियो को एंड तक देखना है, कंसंट्रेशन से देखना है, ठीक है। चलिए, तो nernst equation एक्चुअल में है क्या? देखिए, आपने, अ, इसके पहले मैंने आपको बताया था स्टैंडर्ड कंडीशन के बारे में। तो स्टैंडर्ड कंडीशन क्या होती है, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था जब मैंने स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड शी के बारे में आपको पढ़ाया था, ठीक है। स्टैंडर्ड कंडीशन क्या होती है? फर्स्ट कंसंट्रेशन से रिलेटेड, यानी कि वन एम कंसंट्रेशन होना चाहिए किसी भी सॉल्यूशन की। सेकंड है वन ए टी एम, है ना, वन ए टी एम प्रेशर होना चाहिए। और थर्ड जो थिंग है वो है, अ, टू नाइन्टी एट केल्विन टेम्परेचर होना चाहिए। ये स्टैंडर्ड कंडीशन मानी जाती है। तो अगर किसी, अ, सेल के लिए अगर हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करते हैं तो ये जब कंडीशन अप्लाई होगी तो वो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहलाएगा। बट अगर हमें, अ, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? तो उस कंडीशन में हम लगाएंगे nernst equation, क्योंकि नर्न्स्ट ने ये बताया था कि स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तो कैलकुलेट हम कर सकते हैं, बट अगर, अ, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करना है हमें तो हम क्या करें, तो उसके लिए हम nernst equation अप्लाई करते हैं, ठीक है। चलिए, तो लिखा क्या है देखते हैं। The equation which show the relationship between electrode potential E cell से रिप्रेजेंट करता है इसको, and standard electrode potential E naught cell. देखिए, जब भी स्टैंडर्ड की बात आ जाए यहाँ पर नॉट लगा देना है हमें, ई नॉट सेल, है ना, नॉट का मतलब स्टैंडर्ड कंडीशन। तो electrode potential and standard electrode potential at the particular temperature of a galvanic cell is known as Nernst equation.
ठीक है, मतलब कि ऐसी इक्वेशन जो रिलेशनशिप बताए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में एंड स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल में, ठीक है, ई सेल में और ई नॉट सेल में, तो वो इक्वेशन क्या कहलाएगी, nernst equation, है ना। और एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के ऊपर बताएगी, galvanic cell के एक पर्टिकुलर टेम्परेचर के ऊपर ई सेल और ई नॉट सेल के बीच में जो रिलेशन है वो जो इक्वेशन बताएगी वही nernst equation कहलाएगी। ठीक है, तो nernst equation क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, ये आप अच्छे से क्लियर कर पाए होंगे। अब हम बात करते हैं एक general reaction, general electrode reaction suppose करते हैं। सपोज करते हैं कि M N positive aqueous medium में है ये, प्लस एन इलेक्ट्रॉन, है ना, ये जो है इसने एन इलेक्ट्रॉन को गेन करके एम सॉलिड में कन्वर्ट हो गया है। अब यहाँ पर देखिए, अगर ये रिएक्शन आपको समझ में नहीं आ रही है तो मैं आपको एक जनरल रिएक्शन बताता हूँ, आपको रिएक्शन याद होगी। जेड एन डाई पॉजिटिव कितने इलेक्ट्रॉन को गेन करेगी, दो इलेक्ट्रॉन को गेन करके जेड एन सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगी, जेड एन सॉलिड में। यहाँ पर जेड एन जो डाई पॉजिटिव है ये एक्वस मीडियम में है। देखिए जब भी आयंस रहेंगे वो एक्वस मीडियम में ही रहेंगे, आपको अच्छे से क्लियर है, है ना। अब यहाँ पर जेड एन जो डाई पॉजिटिव एक्वस मीडियम में है, इसने दो इलेक्ट्रॉन को गेन किया है और जेड एन सॉलिड में कन्वर्ट हो गया। यही इक्वेशन यहाँ पर भी है। देखिए Z N, M N positive, तो यहाँ पर Z N di positive aqueous medium में है, एन इलेक्ट्रॉन को गेन किया है क्योंकि यहाँ पर चार्ज कितना है, एन पॉजिटिव, यहाँ पर टाइम्स पॉजिटिव है, तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन को गेन कर लिया इसने, और यहाँ पर जो मेटल है वो सॉलिड में कन्वर्ट हो गया, तो यहाँ पर जिंक भी सॉलिड में कन्वर्ट हो गया, आयन से सॉलिड में। यहाँ पर भी आयनिक फॉर्म थी, ये सॉलिड में, सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है। ठीक है, अब यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज हुआ है, देखिए दो इलेक्ट्रॉन का, तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज हुआ है। ये बात हम आगे अप्लाई करेंगे इस इक्वेशन में। तो मैंने आपको बताया है कि कितने इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज हुआ है इस रिएक्शन के अंदर। ओके, चलिए अब the Nernst equation may be written as, इस, इस रिएक्शन के लिए nernst equation हम, इक्वेशन हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है, देखिए क्या लिखा है, E M N positive slash M is equals to E naught M N positive slash M. यहाँ पर ये क्या है, ई सेल है, और ये क्या है, ई नॉट ऑफ सेल है। ठीक है, E cell E naught cell minus R T upon N F log base ten M solid upon M N positive aqueous. अब यहाँ पर ये ऊपर क्या है, देखिए एम, एम सॉलिड क्या है, प्रोडक्ट है, ठीक है, और एम एन पॉजिटिव एक्वस ये क्या है, रिएक्टेंट है, है ना। ये क्या है, एरो के इधर, अ, प्रोडक्ट होता है और इधर क्या होता है, रिएक्टेंट होता है। तो यहाँ पर ये क्या है, एक्चुअल में यहाँ पर हम प्रोडक्ट लिख सकते हैं और यहाँ पर हम रिएक्टेंट लिख सकते हैं, है ना। न्यूमेरिकल के लिए ये वाला फॉर्मूला हम लगाएंगे, ऊपर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन और नीचे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। ठीक है, तो ये nernst equation हो जाएगी इस रिएक्शन के लिए। अब फिर और क्या लिख सकते हैं हम, E M N positive slash M is equals to E naught M N positive slash M minus two point three zero three R T upon N F log base ten. अब लॉग बेस टेन को हम कन्वर्ट कर रहे हैं, ये नेचुरल लॉग है, अगर यहाँ पर एल एन लिखा हुआ आए तो भी कंफ्यूज नहीं होना है, है ना। एल एन का मतलब नेचुरल लॉग, तो जब नेचुरल लॉग को, चलिए एल एन ही कर देते हैं यहाँ पे, तो जब नेचुरल लॉग को हम लॉग बेस टेन में कन्वर्ट करते हैं तो two point three zero three multiply हो जाता है। तो two point three zero three R T upon N F log base ten, ऊपर जो लिखा है सेम लिखा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो सिंबल हमने यूज़ किए हैं इनका मतलब क्या होता है ये मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। देखिए here E is equals to electrode potential, ये जो ई है, है ना, इसका मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है, ठीक। ई नॉट, ई नॉट का मतलब क्या होता है, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। देखिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तो है बट यहाँ पर नॉट लगा है, यानी कि स्टैंडर्ड कंडीशन है ये, है ना, तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हो जाएगा। अब आर का मतलब क्या होता है, आर मतलब होता है gas constant, ideal gas constant, है ना, आपको पता है इलेवेंथ में हमने पढ़ा। और इसकी वैल्यू कितनी होती है, आर की वैल्यू eight point three one four joule joule kilo inverse mole inverse, ठीक है। अब टेम्परेचर, टी क्या है, टेम्परेचर है, और टेम्परेचर कितना होना चाहिए, टू नाइंटी एट केल्विन होना चाहिए, ठीक। तो ये हो गया आर टी एन। एन का मतलब क्या होता है, लिखा है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एक्सचेंज। यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज हुआ है, दो इलेक्ट्रॉन्स का। यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज हुआ है, एन इलेक्ट्रॉन्स का, ठीक है। तो जिस रिएक्शन की हम बात करेंगे वहां पर हमें पता होना चाहिए कि कितने इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज हुआ है उस रिएक्शन के अंदर। तो एन क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पार्टिसिपेटिंग या number, number of electron exchange. अब एम एस ये क्या है, molar concentration of metal, metal की मोलर कंसंट्रेशन है। देखिए स्क्वायर ब्रैकेट के हम, के अंदर हम मोलर कंसंट्रेशन ही लिखते हैं, है ना। स्क्वायर ब्रैकेट अगर हमने लगाया है तो उसके अंदर हम मोलर कंसंट्रेशन लिखते हैं रिएक्टेंट की या फिर प्रोडक्ट की। तो यहाँ पर प्रोडक्ट की मोलर कंसंट्रेशन हो गई है, है ना, ये। तो एम सॉलिड क्या है, मोलर कंसंट्रेशन ऑफ मेटल। अब यहाँ पर एम एन पॉजिटिव एक्वस, इसका मतलब क्या होता है, molar concentration of ions in solution, ठीक है। मोलर कंसंट्रेशन है आयंस की सॉल्यूशन के अंदर। तो यहाँ पर जो सिंबल यूज़ किए हैं हमने, उनका मीनिंग क्या होता है, उनका मतलब क्या होता है और उनकी वैल्यू क्या होती है, ये आप अच्छे से क्लियर कर पाए होंगे, ठीक है। आर मतलब गैस कांस्टेंट, टी मतलब टेम्परेचर, एन मतलब number of electron exchange and F, F मन, एफ मतलब होता है फेराडे। मैंने आप आई थिंक यहाँ नहीं लिखा है। एफ का मतलब होता है फेराडे, फेराडे, ठीक है। और एक फेराडे का की जो वैल्यू होती है वो होती है nine six five double zero coulomb, ठीक है। Nine six five double zero coulomb होती है एक फेराडे की वैल्यू, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एफ की वैल्यू हम पुट करेंगे, आर की वैल्यू पुट करेंगे और टी की वैल्यू पुट करेंगे। आर की वैल्यू क्या है eight point three one four, T की वैल्यू है टू नाइन्टी एट और एफ की वैल्यू है नाइन सिक्स फाइव डबल जीरो। तो इन सब की वैल्यू पुट करने के बाद जो हमारे पास फाइनल nernst equation आएगी वो ये वाली है।
है ना। E cell is equals to E naught cell, है ना, यही लिखा है यहाँ पर। देखिए ई एम एन पॉजिटिव से slash M is equals to E naught M N di M N positive slash M minus zero point zero five nine. इन वैल्यू को जब हम लिखेंगे, यहाँ पर पुट करेंगे, फिर कैलकुलेशन करेंगे, उसके बाद 0.059 आएगा, अपॉन में एन आएगा, क्योंकि एफ की वैल्यू हमने पहले ही पुट कर दी थी, ठीक है। बाकी एज इट इज रहेगा। लॉग 10, यहाँ पर देखिए एम एस की जो कंसंट्रेशन है वो 1 रहेगी। अब एक बात आप ध्यान रखिएगा कि जब भी कोई मेटल है या सॉलिड स्टेट में कोई प्रोडक्ट है तो उसकी कंसंट्रेशन हम हमेशा यूनिट मानेंगे, यूनिट सपोज करेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक मानेंगे। क्यों? सपोज कीजिए आपके पास ग्लूकोज है या यूरिया है, है ना, चलिए ये छोड़िए, आपके पास डेली लाइफ का एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। आपके पास शुगर है, शक्कर है। अब शक्कर सॉलिड स्टेट में है, उसका कोई कंसंट्रेशन होगा क्या? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वो सॉलिड स्टेट में है। अगर उस शक्कर को हम पानी में डिसॉल्व कर देंगे और उसके बाद में उसकी कंसंट्रेशन देखेंगे कि कितनी शक्कर कितने पानी के अंदर है, तो हम वहाँ पर उसकी कंसंट्रेशन बता पाएंगे। बट सॉलिड स्टेट में किसी भी मेटल की या किसी भी सॉलिड की हम कंसंट्रेशन नहीं बता सकते हैं, तो उस कंडीशन में हमें वहाँ पर वन लेना है, वन सपोज करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो प्रोडक्ट था वो हमारा सॉलिड स्टेट में है, यहाँ पर देखिए, है ना, इस रिएक्शन को हम बेस मान रहे हैं, इस रिएक्शन के थ्रू ही हमने nernst equation ये लिखी है, है ना। तो यहाँ पर प्रोडक्ट जो है वो सॉलिड स्टेट में है, इसलिए इसकी कंसंट्रेशन हम वन सपोज करेंगे। ध्यान रखिएगा, जब भी प्रोडक्ट सॉलिड स्टेट में हो तो उसकी कंसंट्रेशन हमें वन सपोज करना है। तो यहाँ पर कंसंट्रेशन लिख दी हमने वन, है ना, और अपॉन में एम एन पॉजिटिव एक्वस, ये एज इट इज रहेगा। तो ये वाली इक्वेशन जो है ये nernst equation हो जाएगी इस पर्टिकुलर रिएक्शन के लिए, ठीक है। अब एक रिएक्शन मैं आपको और बताऊंगा जो हमारे न्यूमेरिकल में काम में आने वाली है, ठीक है। वो रिएक्शन, वो इक्वेशन है E cell is equals to E naught cell minus zero point zero five nine upon F log base ten, ऊपर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन और नीचे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। ये जो इक्वेशन है nernst equation, ये हमारी काम में आने वाली है न्यूमेरिकल्स में। न्यूमेरिकल्स या प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए ये वाली इक्वेशन 100% अप्लाई होगी। इसी इक्वेशन को हम आगे वाले वीडियो में अच्छे से डिस्कस करेंगे, इसके बेस पर न्यूमेरिकल्स भी करेंगे, ठीक है। यहाँ पर कुछ कुछ बच्चों का डाउट होगा कि यहाँ पर ये जो E M N positive slash M लिखा है और E M N positive slash M यहाँ पर भी लिखा है, तो इसका मतलब क्या होता है, मैं आपको यहाँ पर इसका मतलब भी बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर रिडक्शन पोटेंशियल लिखते हैं हम, है ना, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल दो होते हैं। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल टू टाइप्स के होते हैं, स्टैंड, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल भी होता है जब स्टैंडर्ड कंडीशन की बात करें, है ना। वैसे तो रिडक्शन पोटेंशियल कह दें या ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कह दें। बट जब स्टैंडर्ड कंडीशन की बात आ जाए, ये वाली जो मैंने आपको बताई थी यहाँ पर वन एम, वन ए टी एम और टू नाइन्टी एट केल्विन, अगर इस टेम्परेचर पे, इस प्रेशर पे और इस कंसंट्रेशन पर बात करें तो वो हो जाएगा स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल और standard oxidation potential. But IUPAC ने बोला है कि हमें हर एक जगह रिडक्शन पोटेंशियल ही लेना है। रिडक्शन मतलब कि जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो ज़्यादा है, ज़्यादा से कम हो जाएगी। देखिए यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट एम एन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव से ज़ीरो हो गई है, यानी कि रिडक्शन हुआ है। यहाँ पर भी पॉजिटिव से ज़ीरो हो गई है, यानी कि रिडक्शन हुआ है। जब भी ऑक्सीडेशन स्टेट है ना, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज होगी तो वहाँ पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा, है ना, ये आई थिंक आपको पता है। और जब ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीज होगी तो वहाँ पर क्या होगा, रिडक्शन होगा। ये आपको आई थिंक अच्छे से क्लियर होगा। ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगी ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन स्टेट घटेगी रिडक्शन, ठीक है। तो आई होप जो nernst equation वाला टॉपिक है ये आप अच्छे से क्लियर कर पाए होंगे, ऐसी मेरी उम्मीद है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। चलिए गाइज मिलते हैं अब मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक वाले वीडियो में, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद।